और हमारे गीच जो सबसे युवा शायर है जो सबसे प्यारा शायर है जो हम सब का साथी है जो हम सब का दोस्त है मैं चाहूँगा कि वो मंच पर आए और मैं उसे शेर के साथ आवाज दे रहा हूँ नील को कि मैंने तुम्हें आवाज दी है बड़े नाज के साथ मैंने तुम लोग यहाँ आज हाजरीने महफिल हैं सभी का शुक्रियादा करना चाहूंगा और सदर महतरम की इजाद के साथ कुछ एक मतला कुछ शेर देखें के उदास चेहरा दिली उदासी मिली हमें जिन्दगी उदासी उदास चेहरा दिली उदासी मिली हमें जिन्दगी उदासी उदास लोगों का मसला है उन्हें खुशी है दे रही उदासी मेरी खमोशी में सब्थे चुप पर कहा जब ही कह सकी उदासी हमारा खुश है उदास होना हमारा खुश है उदास होना हमारी खातिर खुशी उदासी है मैकदे मेरा फलसफा और पहन के छहरा बदन हमारा पहन के छहरा बदन हमारा देखी ठी जिन्दा खड़ी उदासी बहुत शुक्तिया एक और गसल से कुछ शेर देखें एक मतला कुछ शेर के जैसे ही मैंने कह दिया दुनिया खराब है जैसे ही मैंने कह दिया दुनिया खराब है दुनिया है चीखती तिरा हिस्सा खराब है जैसे ही मैंने कह दिया दुनिया खराब है दुनिया है चीखती तिरा हिस्सा खराब है और ये शेर तमाम प्यारे लोगों की नज़र है कि वैसे तुम्हारे साथ हम चलतो रहें हैं पर मुर्शिद तुम्हारे हाथ का नक्षा खराब है मुर्शिद वैसे तुम्हारे साथ हम चलतो रहें हैं पर मुर्शिद तुम्हारे हाथ का नक्षा खराब है और ये शेर देखें कि मेरी वफा में हो कमी चिला के बोलिए आप सभी को इजासत है मेरी वफा में हो कमी चिला के बोलिए ये तो न बोलिए मेरा चेहरा खराब है मेरी वफा में हो कमी चिला के बोलिए ये तो न बोलिए मेरा चेहरा खराब है और पैसे की चाह भी अगरचे घर को तोड़ दे सीरिय से शेर देखें के पैसे की चाह भी अगरचे घर को तोड़ दे साथी फिर आप जानिये पैसा खराब है और एक शेर बहुत महीन सा शेर मैं पढ़ता हूँ देखें इस गजल का के अंदर घरों के पीट करके ओर्तों को आप बाहर है क्यूं ये बोलते महिला खराब है बाश प्या और एक गजल से मैं शेर पढ़ रहा हूँ मेरा भाई है उतकर्ष बैठा हुआ और उसकी फर्माईश है तो उसकी फर्माईश के ये गजब पढ़नी है मतला देखें कि मुझ जैसा एक शक्स दिखे है आई इने के पार खुदा मुझ जैसा एक शक्स दिखे है आई इने के पार खुदा मुझको ऐसा लगता है मैं ही मेरी दीवार खुदा महशर में भी चुप हूँ पर मेरे एहबाब ये कहते हैं हाँ देख इसे हाँ देख इसे है सबसे ये मकार खुदा और शेर होता है कि मैं उसी कबीले का साथ हूँ जिसका कोई इमान नहीं मैं उसी कबीले का साथ हूँ जिसका कोई इमान नहीं इस बस्ती के मुखतार है सब और इसका है सरदार खुदा और इस शेर में वहशरत देखें कि मैं उसी जहां का वारिस हूँ जहां पत्थर खाए है मजनू ये समाज में चोट करता हुआ शेयर देखें कि मैं उसी जहाँ का वारिस हूँ जहाँ पत्थर खाये है मजनू मैं चीख रहा हूँ बरसों से उसको पत्थर मत मार खुदा और ये शेयर में वहशत देखें कि ये रात भी कुछ अफसुरदा है और कुछ बे नाम शनासाई मैं नाप रहा अपनी गरदन लेकर पटरी पर कार खुदा बहुत शुक्रिया और एक गजल कुछ और शेयर देखें कि सुनो एक तीरगी वालों के हम साया मुझे देखो कि फैंको रोशनी देखो के दिख पाया मुझे देखो तुम्हारे हक में आएं हैं महस दो चार पल आंसू बना बैठा उदासी को ही सरमाया मुझे देखो और शेयर देखें कि जमाने में अगर तुम ढूंडने निकले हो बेफिक्री किसी एक लाश की फितरत को देखो या मुझे देखो किसी एक लाश की फितरत को देखो या मुझे देखो और शेयर होता है इसमें कि कि लेता नाम भी हूँ धंग से तो कांप जाता हूँ या महबत का शेयर देखें कि कि लेता नाम भी हूँ धंग से तो कांप जाता हूँ मगर हिम्मत बढ़ता हूँ कि घबराया मुझे देखो बहुत शुक्या एक गज़त दे कुछ मतला कुछ शेर मैं पढ़ता हूँ उसके लाद अपना कलाम खत्म करता हूँ मैं कि दुनिया वालों से तुम इश्क में डरना मत ये नसीहत के तौर पर देखें कि दुनिया वालों से तुम इश्क में डरना मत गर डरते हो यार महबद करना मत दुनिया वालों से तुम इश्क में डरना मत गर डरते हो यार महबद करना मत इश्क वगेरा बड़ी भली सी चीजें है इश्क वगेरा बड़ी भली सी चीजें है हमसे ये सो फर्जी बातें कहना मत इश्क वगएरा बड़ी भली सी चीज़ें है हमसे ये सो फर्जी बातें कहना मत और ये शेयर देखें कि बाहर आग में कुदो कहते थे रगवर मन में कहते थे कि सीते डरना मत मन में कहते थे कि सीते डरना मत और सबसे बढ़िया इश्दिता खाबों में सबसे बढ़िया इश्दिता खाबों में नीनद में दिखने वाली राह पर चलना मत और शेर आखिर पढ़ रहा हूँ आपकी दाज चहिए कि तिरे शहर आने को मुझे बुलाती है तेरे शहर आने को मुझे बुलाती है किसी रेल पर नहीं लिखा के चड़ना मत बहुत शुक्रिया